नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना काल के इस दौर में सबसे बड़ा झटका भारत को ये लगा है कि उसका, उसकी जो विकास दर है वो माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन यानी कि चौबीस पे पहुंच गई है। चालीस साल में ऐसा हुआ है जब विकास दर में इतनी गिरावट आई हो। बड़ा सवाल, अर्थव्यवस्था की हालत तो पहले से खराब थी, कोरोना ने कहर बरपा दिया और इससे निकलने का हमें रास्ता नहीं सूझ रहा है। वो तो गनीमत रही कि कृषि ने थोड़ा संभाल लिया, वहाँ से वहाँ पे 3.4 परसेंट की वृद्धि हुई है। यदि कृषि और वानिकी नहीं, कि कृषि, वानिकी और मत्स्य मत्स्य पालन नहीं होता तो न जाने क्या होता। इसको लेकर के अर्थशास्त्री और पूर्व वित्त मंत्री पी चिदंबरम मोदी सरकार पे खूब बरसे। उनका कहना है कि प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री को छोड़ करके हर कोई ये जानता था कि भारत की अर्थव्यवस्था का संकट गहराने वाला है। एक बात और आपको मैं बता दूं कि जितनी भी बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं, America, Germany, Italy, France, Britain, Spain और भारत, जितने देशों का मैंने आपको नाम गिनाया, इसमें भारत सबसे नीचे है। अमेरिका की अर्थव्यवस्था माइनस टेन पॉइंट सिक्स है, जर्मनी है minus eleven point nine, Italy minus seventeen point one, France minus eighteen point nine, Britain minus twenty two point one, Spain minus twenty two point seven और भारत माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन। अब इसी में आगे जोड़ रहे हैं पी चिदंबरम कि पूरा देश इसकी कीमत चुका रहा है, गरीब निराशा में है, मोदी जी और उनकी सरकार बेफिक्र है, उन्हें इसकी कोई परवाह नहीं। सरकार ने एक फर्जी कहानी गढ़ी जिसकी हकीकत सबके सामने आ गई है। आखिरकार इसका जवाब कौन देगा? मोदी सरकार के महामारी के दौरान पहले की गई घोषणाओं और उपायों के नतीजे आने के लिए सरकार को थोड़ा समय तो देना पड़ेगा। इस पे जब पूछा जा रहा है तो पी चिदंबरम कहते हैं कि कोई अर्थशास्त्री ये नहीं मानेगा कि मोदी सरकार ने वो किया जो उसे करना चाहिए था। आरबीआई की रिपोर्ट ही पढ़ लीजिए। अगर आपको लगता है कि मोदी सरकार ने महामारी से पहले और उसके दौरान कुछ किया और हमें उन्हें और समय देना चाहिए तो मैं आपके लिए सिर्फ दुख जता सकता हूँ। कृषि नहीं होता तो जिस कृषि से सरकार का कोई लेना देना नहीं है उसी ने थोड़ी इज्जत बचा ली है। कृषि इस देश के किसानों के हाथ में है और भगवान का उन पे आशीर्वाद है। फिर वो आगे जोड़ रहे हैं कि असल में चुपके से भगवान को धन्यवाद देना चाहिए कि उन्होंने देश के किसानों पे अपनी कृपा बनाए रखी। कृषि के अलावा सभी क्षेत्रों में तेज गिरावट देखी गई है। विनिर्माण, निर्माण, व्यापार, होटल सभी में 40 से 50 फीसदी की गिरावट आई है। आरबीआई ने भी बताया था कि 2020 की पहली छमाही में आए संकुचन को 2008 की मंदी से ज़्यादा और ज़्यादा गंभीर है। इस रिपोर्ट से चिदंबरम ने सहमति जताई। आरबीआई की चेतावनी सही है, ये बहुत देर से आई है, ये सिर्फ तीन दिन पहले आई। हम पिछले छः महीनों से कह रहे हैं कि आ, कुछ कीजिए, इस कुछ कीजिए तो फिर क्या करें। चिदंबरम ने पूछा, क्या हमने नहीं कहा था कि देश में मांग और खपत को बड़ा झटका लगा है? क्या हमने नहीं कहा था कि खपत को बढ़ाना चाहिए, मांग को बढ़ाना चाहिए? क्या हमने गरीबों को नगद पैसे देने की बात नहीं की थी? दरअसल वो ये सवाल उठा रहे हैं कि जब तक लोगों की जेब में पैसा नहीं पहुंचेगा तब तक बाजार में मांग नहीं बढ़ेगी और जो है खपत नहीं बढ़ेगी। इसके लिए ज़रूरी है कि लोगों की जेब में पैसा पहुंचे। इसी के मद्देनज़र अलग-अलग कोनों से ये सुझाव आया था कि सरकार को सीधे लोगों के जेब में पैसा पहुंचाना चाहिए, लेकिन सरकार ने जो पैकेज जारी किया उसमें ज़्यादातर पोर्शन लोन का है, तो उस लोन में भी वही लोग फ़ायदा उठा पाते हैं जो लोन लेने और उसे चुकाने के तरीके जानते हैं कि इसका क्या फ़ायदा हो सकता है। अदरवाइज तो आम आदमी ये सोचता है कि उसकी जेब में क्या मिले। जैसे किसानों को छः हज़ार रुपया साल का दिया जा रहा है, ऐसे ही मजदूर जो गरीब हैं उनको मुफ्त अनाज दिया गया, वो समझ में आ रहा है। उज्ज्वला स्कीम के तहत सिलेंडर मुफ्त दिया गया, वो समझ में आ रहा है, लेकिन वो पैसा लोगों के जेब में सीधे नहीं पहुंचा, इसकी वजह से दिक्कत बढ़ी है। तो पी चिदंबरम काफ़ी सरकार से नाराज़ है और कह रहे हैं कि इन किसको समझाएं, किसको बताएं, इन्हें तो शर्म ही नहीं आती, ये अपनी गलती मानते ही नहीं है, तो फिर कहने से क्या फ़ायदा। अभी देखिए आगे आगे होता है क्या। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।